मेरा नाम है Priyanka, आप देख रहे हैं it's simple और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस बारे में कि आपको अपनी कीमत समझनी पड़ेगी, क्योंकि कोई आपको नीचा दिखाता है या ये कहता है कि तुम वर्दी नहीं हो, इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि तुम एक्चुअल में वर्दी नहीं हो। जो इंसान तुम्हें ये कह रहा है कि तुम वर्दी नहीं हो, सिंपली उसे तुम्हारी वर्थ नहीं पता है और वो तुम्हारी रिस्पेक्ट नहीं करता है। तुम्हें अपनी वर्थ प्रूफ करने की किसी को ज़रूरत नहीं है, किसी को इम्प्रेस करने की कोशिश मत करो। तुम्हें पता है कि तुम वर्दी हो, कोई और ये चीज़ नहीं बता सकता तुम्हें। तुम्हें खुद से समझना पड़ेगा that you are precious. मुझे बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम आती हैं कि मतलब बच्चे कह रहे हैं कि तुम तो लूज़र हो, तुम हार गए, या फिर तुम्हारे मार्क्स अच्छे नहीं आए, या फिर ऐसा हुआ वैसा हुआ तुम्हारे साथ, ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं। तुम्हें क्या सही में लगता है कि तुम हार गए हो? जस्ट because कोई और आज तुम्हें कह रहा है कि तुम हार गए हो, इसका ये मतलब नहीं है कि तुम हार गए हो। Chanakya भी यही कहते हैं कि इंसान तब तक नहीं हारता जब तक वो हार नहीं मानता। उन्होंने कहा था कि व्यक्ति चाहे तो फिर से प्रयास कर सकता है विजय के लिए, चाहे वो कैसी भी सिचुएशन में क्यों ना हो और बहुत बुरी तरीके से ही क्यों ना हारा हो, पर वो व्यक्ति पराजित सिर्फ तभी होता है जब वो मन से अपनी पराजय को स्वीकार कर लेता है, मन से अपनी हार को स्वीकार कर लेता है, सिर्फ तभी होता है वो पराजित। और बहुत लोग ऐसा करते हैं, वो हार मान लेते हैं, मन से पराजय को स्वीकार कर लेते हैं, इस बात को स्वीकार कर लेते हैं लोगों के कहने पे कि वो वर्दी नहीं है, अपनी मंजिल पे चलते चलते रुक जाते हैं और हार मान लेते हैं। और इसी बात को Chanakya ने एक्सप्लेन करते हुए बहुत ही अच्छी एक बात बोली थी, वो ये है कि मन से पराजय को स्वीकार करने वाले, हार से हताश होने वाले लोगों को ये कभी-कभार पता ही नहीं होता कि जब उन्होंने साहस छोड़ा, जब उन्होंने हार मानी, जब उन्होंने पराजय को स्वीकार किया, तब वो अपनी विजय के, अपनी जीत के कितने करीब थे, तब वो उस गोल को, अपने लक्ष्य को अचीव करने के कितने करीब थे जब उन्होंने हार मानी। उन्हें इस बात का एहसास ही नहीं होता। हर पराजय जो होती है, हर डिफीट, हर हार, वो क्या होती है? वो विजय यात्रा के आने वाले मार्ग में एक अनुभव मात्र होती है। That is, तुम ये समझो कि जो भी आज तुम हारे हो, जो भी डिफीट तुम्हें मिली है, वो सिर्फ तुम्हारी जीत के मार्ग में आने वाला एक एक्सपीरियंस है जो तुम्हें कुछ सिखा के जाएगा, तुम्हें कुछ बना के जाएगा। और हो सकता है उससे तुम्हें ये सीख मिले कि तुम्हें क्या-क्या अपनी गलतियां हैं जो नहीं दोहरानी है दोबारा, जिसकी वजह से तुम्हें फिर हार का सामना ना करना पड़े। ये जो अनुभव है हार का, डिफीट का, ये हमें कुछ सिखा के जाता है। हमें ये सिखाता है कि हमें कैसे हिम्मत नहीं हारनी है। अगर कोई एक बार गिर गया है तो इसका ये मतलब नहीं है वो वहीं गिरा रह जाएगा, वो उठेगा, वो गलतियां अपनी सुधारेगा और फिर कोशिश करेगा, फिर मेहनत करेगा और फिर अपनी गलतियों को समझ के वो गलतियां नहीं दोहराएगा। ये जो अनुभव है हार का, ये हमें हमारी कमियां बताता है, हमें हमारी खामियां बताता है, हमें हमारा आईना दिखाता है कि ये ये गलतियां हमने अभी तक करी हैं, हमें हमारी सच्चाई दिखाती है हमारी हार। वो हमें डीमोटिवेट नहीं करती, बल्कि हमें और मोटिवेट करती है और दुगनी मेहनत के साथ प्रयास करने के लिए। अगर अपनी हार को लेके बस रोते रहोगे तो कभी भी कुछ भी बड़ा नहीं कर पाओगे जिंदगी में। अपनी हार से सीखना शुरू करो, उससे ये समझना शुरू करो कि कौन सी ऐसी गलतियाँ थी जो मुझे नहीं दोहरानी है, और फिर देखो वो हार कैसे तुम्हें तुम्हारी विजय के निकट लेके जाएगी, कैसे तुम्हें तुम्हारी सही दिशा दिखाएगी, कैसे तुम्हें हिम्मत देगी कि अब हमें दुगनी मेहनत और करनी है सफल होने के लिए, अपने गोल को, अपने लक्ष्य को अचीव करने के लिए। ठीक है, तो अभी से, इसी समय से ये प्रण ले लो कि अब निराश नहीं होना है, किसी के कहने का बुरा नहीं मानना है। जो आज तुम्हें ठोकर लगी है कोई बात नहीं, फिर से खड़े हो, उठो, दोबारा कोशिश करो, दोबारा मेहनत करो। तुम्हारी तरफ से तुम्हारी जीत का प्रयास कम नहीं होना चाहिए। और अगर फिर भी कभी तुम अपने सही मार्ग से डगमगा जाओ, तुम्हें फिर भी अपने ऊपर शक होने लगे कि क्या हम वर्दी हैं या नहीं, कि हम पराजित हो गए हैं, ऐसे कोई भी थॉट्स तुम्हारे दिमाग में आए तो Chanakya की ये बात ज़रूर याद में रखना कि व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ तभी पराजित होता है जब वो मन से अपनी पराजय को स्वीकार करता है। जब तक तुम हार नहीं मानोगे तब तक तुम्हें कोई नहीं हरा सकता। तुम्हारे पास हमेशा एक मौका रहेगा फिर खड़े होने का, फिर उठने का, फिर आगे बढ़ने का और अपने लक्ष्य को, गोल को अचीव कर दिखाने का। ठीक है, तो उठो, अपनी इंपॉर्टेंस को समझो, अपनी वर्थ को समझो और आज ही से, अभी से अपने गोल की तरफ, लक्ष्य की तरफ काम करना शुरू कर दो। ठीक है, तो ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है।